वंदना बताएगी Kunal को पम्मी और उसके पापा का सच कि कैसे दोनों मिलकर उसकी और वंदना की शादी नहीं होने देना चाहते थे।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल Baatein Kuch Ankahee si में तारा को लेकर Kunal इतना ज़्यादा पॉजिटिव हो गया है कि पूछिए मत। यहाँ वो चाहता है कि तारा कहीं भी ना जाए, किसी मुसीबत का सामना ना करना पड़े उसे, इसीलिए वो उसे घर में ही कैद करके रखना चाहता है। और ये बात वंदना को पसंद नहीं आती। वो Kunal को समझाने के लिए Kunal को एक कबर्ड में दो मिनट के लिए बंद करती है और Kunal चिल्लाने लगता है, बाहर आता है, पसीना पसीना हुआ रहता है और वंदना से कहता है कि मेरा दम घुट रहा था इस कबर्ड के अंदर। तो वंदना उसे कहती है तो इस घर के अंदर उस छोटी बच्ची का कितना दम घुट रहा होगा। Kunal को समझ में आ जाता है कि वंदना उसे क्या समझाने की कोशिश करी है और फाइनली वो वंदना की बात मान जाता है। बड़ा ट्विस्ट ये होता है कि यहाँ Kunal के पिता का फ़ोन आता है और उस समय वानी वो उनकी आवाज़ सुन लेती है और वानी कांपने लगती है, डर के मारे सोफे के कोने छुप जाती है। और आप देखेंगे यहाँ Kunal की बहन बात करती है अपने पिता से और वो भी यहाँ उन्हें आने के लिए मना करती है। वंदना के सामने ये सच आ जाता है कि पम्मी और Kunal के पिताजी नहीं चाहते थे कि Kunal और वंदना की शादी हो और ये बात अभी तक Kunal नहीं जानता है। फाइनली वंदना ये सारा सच Kunal को बताएगी।